आज के इस वीडियो में जानेंगे PhonePe से न्यू UPI ID कैसे Create करते हैं। सबसे पहले PhonePe को ओपन करेंगे और प्रोफाइल में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, बैंक अकाउंट में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे। नीचे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाएगा, at the rate Y B L, at the rate I B L और at the rate A X L. यहाँ पे तीनों में से आप किसी में भी Create कर सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें, PhonePe में एक बैंक अकाउंट के लिए आप total six U P I I D create कर सकते हैं। PhonePe के three payment partner bank, Yes bank, Axis bank और आई सी आई सी आई बैंक में आप दो दो U P I I D को Create कर सकते हैं। प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे, U P I I D तीनों में सेम रहेगा, केवल U P I handle change हो जाएगा। At the rate Y B L, at the rate I B L और at the rate A X L, इस पर क्लिक करेंगे। प्रीफर्ड आईडी यहाँ पे आप Create भी कर सकते हैं। नीचे यहाँ पे आपको सजेस्टेड आ जाएगा, यहाँ से आप चाहें तो सेलेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे अवेलेबल है, नीचे Create पे क्लिक कर लेंगे। अब आई सी आई सी आई बैंक की U P I I D active हो गया है। आप चाहें तो येस बैंक की और एक्सिस बैंक की UPI ID को एक्टिवेट कर सकते हैं एक्टिवेट बटन पे क्लिक करके। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, comment करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.